साथियों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो जैसा कि कल हमने DBT BITP के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व किए थे, उसी क्रम में अब हम यहाँ पे सबसे पहले DBT BITP के क्वेश्चंस को हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो जैसा कि आप इस प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि आपको बहुत सारे यहाँ पे हमने पार्ट्स कवर कर रखे हैं ऑलरेडी, तो वो चीज़ें आप देख सकते हैं। और बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि यहाँ पे थे, जो कि हमारे पढ़ाए हुए क्वेश्चन थे और जो बेसिक क्वेश्चन थे जिसको आपको सॉल्व करना चाहिए था, तो उसी क्रम में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था जो कि बहुत ही आसान क्वेश्चन मैं कहूँगा कि primary carboxylation takes place with the help of किस enzyme and in C three and C four plant. तो जैसा कि आप फोटोसिंथेसिस पढ़ते हैं तो सी थ्री और सी फोर प्लांट्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट है जहां पे आपको हमेशा एग्जाम में इसके रिगार्डिंग तैयारी करके जाना होगा। तो जैसा कि आपको पता होगा, अगर मैं आपको रिकॉल कराना चाहूँ, जैसा कि आप इस इमेज में छोटा सा मैंने साइड में लगा दिया है कि जो सी फोर प्लांट का कॉन्सेप्ट आया था उसमें क्या था कि आपकी दो तरीके की सेल्स जो होती हैं, आपकी जो प्लांट की सेल्स फोटोसिंथेसिस कर रही होती है, दो तरीके के कंपार्टमेंट में बदल जाती हैं, अपने आप को डिस्क्रिमिनेट कर लेती है, जिसमें आपका एक मीजोफाइल सेल होता है जहाँ पे तो लीव्स में होती ही है, लेकिन उसके अलावा जो यहाँ पे स्पेसिफिक सेल्स होती है वो यहाँ पे क्या होती है, बंडल सीथ सेल्स होती है। तो होता क्या है कि यहाँ पर आपका जो बाइकार्बोनेट होता है वो अ, क्या करता है, जो आपका सी ओ टू मॉलिक्यूल होता है बाइकार्बोनेट, और उसके बाद ये आपका पीपी कार्बोक्सिलेज, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि फास्फोइनॉल पायरुवेट से मिलकर यहाँ पे पीपी कार्बोक्सिलेज के मदद से यहाँ पे ऑक्सैलो एसीटेट जो कि आपका चार कार्बन कंपाउंड होता है, और चूंकि आपको पता है कि कभी भी ऑक्सैलो एसीटेट जो होता है वो किसी भी मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाता है, और ये जो यहाँ पे एक प्ला-, एक सेल से दूसरे सेल्स में जाने का जो ये रास्ता होता है, इसको प्लांट के केस में हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा बोलते हैं। तो ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको भी याद रखिएगा। तो ये मैलेट के फॉर्म में यहाँ पे ट्रांसफर होता है, फिर मैलेट का डिकार्बोक्सिलेशन होता है, सी ओ टू रिलीज कर दी जाती है, तीन कार्बन कंपाउंड पायरुवेट बन जाता है, ये पायरुवेट आपका इधर आ जाता है, और फिर ये पायरुवेट से फॉस्फोइनॉल पायरुवेट और पेप कार्बोक्सिलेज की मदद से इसको किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, चार कार्बन कंपाउंड में। तो यहाँ पर जो आपका एंजाइम सी फोर के केस में लगता है वो आपका क्या लगता है, पेप कार्बोक्सिलेज। तो यहाँ पे आप फिल इन the blanks में आप आसानी के साथ यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं, ये आपका पेप कार्बोक्सिलेज होता है। और सी थ्री केस में जो होता है वो are you B P carboxylase होता है, क्योंकि जो आपका पांच कार्बन कंपाउंड जो कि आपका are you B P होता है, इसमें बेसिकली आपको एटमॉस्फेयर से सी ओ टू को ऐड करना होता है, तो ये आपका छह कार्बन कंपाउंड में कन्वर्ट होता है। बट अल्टीमेटली ये होता क्या है कि ये तीन कार्बन कंपाउंड में स्प्लिट हो जाता है दो तरीके से, ठीक है। तो वही आपका क्या बन जाता है, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट वगैरह जो भी आप स्टोरी पढ़ते हैं। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन मैं कहूँगा, इसको आपको सॉल्व करना चाहिए था। बाकी आगे से जो चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी, चाहे आप बिगिनर्स हो, चाहे आप कुछ भी हो, इन चीज़ों को तो आपको हमेशा याद करके जाना है। और इसमें एक चीज़ और, सी फोर प्लांट के क्या-क्या एग्जाम्पल होते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एग्जाम में आपसे एग्जाम्पल पूछ लिया गया और आपको पता ही नहीं है, तो इस पर्टिकुलर चीज़ को याद रखेंगे। बाकी सी फोर को मैंने थोड़ा बहुत यहाँ पे कवर कर दिया है। यहाँ पे जो स्पेस होती है दो सेल्स के बीच में, उसको हम क्या बोलते हैं, जंक्शन कह लीजिए, गैप कह लीजिए, जो भी होता है उसको हम प्लाज्मोडेस्मेटा बोलते हैं। बाकी इस तरीके से यहाँ पे जो प्राइमरी एंजाइम होता है वो आपका पेप कार्बोक्सिलेज होता है।
राइट। तो ये क्वेश्चन जो था वो आपका करने वाला क्वेश्चन था, जिन्होंने नहीं किया उन्होंने गलती किया है। आगे से नेक्स्ट टाइम पर इस पर्टिकुलर चीज को पढ़ कर जाएंगे ताकि एग्जाम में अच्छे तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे micro organism oxide nitrite to nitrate. तो जैसा कि आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन का जो मैंने लेक्चर आपको कवर करा दिया है, इसी वजह से कवर करा दिया है क्योंकि ये सब ऐसे यूनिवर्सल टॉपिक है जहां से एग्जाम में आपके क्वेश्चन बनने ही बनने हैं। और जितना आपको मैंने कंटेंट पढ़ाया है उसी में ही आपके जेआरएफ के क्वेश्चंस भी लग जा रहे हैं, एमएससी एंट्रेंस के भी क्वेश्चन लग जा रहे हैं, और ये Bitp जिसका तो कोई सोचा भी नहीं था कि, कि कोई पीवाईक्यूज भी नहीं अवेलेबल थे, बट फिर भी वहां से क्वेश्चन जो है वो आपके फंस रहे हैं। तो यहाँ पे जिसका करेक्ट ऑप्शन होता है ये आपका नाइट्रोबैक्टर होता है। बाकी ये नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोकॉकस भी याद रखिएगा जो मैंने वापस से यहाँ पे लगा दिया है। तो ये जो स्टेप होती है इसको हम नाइट्रिफिकेशन बोलते हैं। <clears throat> पहले स्टेप में जो अमोनिया होती है वो आपकी नाइट्राइट में कन्वर्ट होती है, इसमें आपका नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोकॉकस एंजाइम लगते हैं। दूसरे स्टेप में जो होता है वो आपका क्या बनता है, नाइट्रोबैक्टर और नाइट्रोसिस्टिस की मदद से एनओ थ्री माइनस बनता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और लर्निंग वाली चीजें हैं। ये जो एनर्जी यहाँ पे रिलीज होती है इसी को ही <clears throat> use करके जो ये बैक्टीरिया होते हैं वो क्या होते हैं, इसी वजह से अपना भोजन बनाते हैं, इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं, कीमो ऑटोट्रॉफ बोला जाता है। <clears throat> ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रहेगी। बाकी ये फॉर्मूला भी याद रखिएगा कि नाइट्राइट, नाइट्रेट, ये सारी चीजें हमने नाइट्रोजन फिक्सेशन के समय में आपको बहुत अच्छे से वो सारी चीजें आपको रटाई थी। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट जो आपका ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कौन सा नहीं है, तो ये भी आपका एक पार्ट है जो मैंने ऑलरेडी कवर करके रखा है। और ऑटो इम्यून डिजीज का चार्ट तो एटलीस्ट याद ही करिएगा, तो उसमें आपको हासीमोटो मिल जाएगा जो कि हमने DBT सॉल्व करते समय आपको बताया था, थायराइड से रिलेटेड होता है। इसके अलावा टाइप वन डायबिटीज जो होता है, जो आपकी बीटा सेल्स होती हैं वो अपने ही आपको मारना शुरू कर देती हैं, ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है। और माइस्थीनिया ग्रेविस में भी जो होता है वो आपका मसल्स वगैरह में प्रॉब्लम आने लगती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ठीक है, तो ये सारे ऑटो इम्यून और इसके अलावा भी कौन से ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं वो आपको तैयार होना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे जो आपकी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं होती है तो आपकी टाइप टू डायबिटीज होती है। क्योंकि आपको पता है डायबिटीज जो होता है वो आपका दो टाइप का होता है, एक टाइप वन होता है, एक टाइप टू होता है। टाइप टू में क्या प्रॉब्लम आती है, ये आपकी ऑटो इम्यून डिजीज नहीं होती है, इसमें सारी चीजें सही चल रही होती है, लेकिन जो आपके सिग्नलिंग मतलब जो आपके सरफेस पे जो रिसेप्टर होते हैं, कह सकते हैं जो आपका इंसुलिन का रिसेप्टर होता है वो खराब हो जाता है। तो बन रहे हैं बीटा सेल्स जो होती हैं वो इंसुलिन का सिक्रीशन कर रही है, लेकिन उसको सेंस नहीं कर पाता है सिस्टम। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम जो आती है वो आपका टाइप टू डायबिटीज में आता है, इसी वजह से ये क्या है आपका ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं है। ठीक है, इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आइडेंटिफाई द ऑड वन. यहाँ पे आपको ऑड वन देखा गया था, जो भी यहाँ पे फॉलोइंग सेट ऑफ नंबर आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो आपको ऑड नंबर था, हालांकि इसको आप कर भी सकते थे, नहीं भी कर सकते, बट यहाँ पे जो बेसिक कॉन्सेप्ट मुझे समझ में आया है कि यहाँ पे अगर आप सत्रह देखेंगे, तेईस देखेंगे, सैंतीस देखेंगे तो ये किसी भी चीज का होल नंबर नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप सत्ताईस देखेंगे तो ये थ्री की पावर थ्री है, यानी कि थ्री को अगर आप तीन बार मल्टीप्लाई करें, तीन तरीक का नौ तरीक सत्ताईस आ जाएगा, लेकिन ये बाकी सिस्टम में बाकी नंबर्स में ऐसा नहीं है। ठीक है, तो ये एक रिलेशन ढूंढना होता है जो मैंने आपको बताया था। बाकी अगर समझ में आता है तो ऐसे क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करिए। बाकी यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो कोई भी क्वेश्चंस आपको नहीं छोड़ने चाहिए थे और ऐसे क्वेश्चन भी आपको प्रयास करने होंगे, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई है। इसके बाद एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है जो कि मेरे एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको जो DBT जेआरएफ का मैं कॉन्सेप्ट आपको दे रहा हूँ, जो हमने बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व किए हैं, अगर आप उसको सही से देखे होंगे तो ये क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि Janaki wanted to purify a protein with isoelectric pH जो है उसका 7.5 है in a buffer with pH 8.5। मतलब क्या है कि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट 7.5 है, बफर का पीएच वो 8.5 है जिससे वो प्योरीफाई करना चाहती है। तो which resin will be most appropriate for purifying this protein by ion exchange chromatography. तो हमने आपको एक कॉन्सेप्ट दिया था, एक लर्निंग के लिए बताया था कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्रोमेटोग्राफी तो आप पढ़ के जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका आयन एक्सचेंज हो गया, साइज एक्सक्लूजन के रिगार्डिंग भी हमने आपको बहुत सारे क्वेश्चन करा दिए हैं, और इसके अलावा एफिनिटी क्रोमेटोग्राफी, तो ये सारी चीजें जो है पढ़ के जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बट यहाँ पे मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट दिया था कि जो ये एक्सचेंजर्स की बात आती है कि जब आपका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जो भी आपका प्रोटीन होता है उसके अबव, ठीक है, इसको मैं कहूंगा अबव कहूंगा, और ए से अबव निकाल लीजिएगा और ए से एनायन कर दीजिएगा। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इस कॉन्सेप्ट को याद रख लीजिएगा, मतलब कह सकता हूँ ट्रिक को याद रख लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> और जब बिलो की बात की जाएगी तो वो कैटायनिक तरीके से बिहेव करते हैं, ठीक है। तो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के अबव जो होते हैं वो आपके कैसा बिहेव करते हैं, एनायन के तरीके से बिहेव करते हैं, बिलो कैटायन के तरीके से बिहेव करते हैं। तो जो आपको एक्सचेंजर चाहिए वो कैसा चाहिए, ये आपका 7.5 था और आप 8.5 से आइसोलेट करना चाह रहे हो, तो यानी कि आपको एनायन होता है, तो यानी कि आपको एनायन एक्सचेंजर की आवश्यकता होगी। तो ये छोटे से ट्रिक से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। आगे से याद रखिएगा, DBT में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपका सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट जो कि आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक प्यूरिफाइड प्लाज्मिड है, is a fully digested जिसको किया गया है with an enzyme that recognise only one site of the plasmid. मतलब क्या है कि आपका ये जो आपका डाइजेस्ट किए होगे तो क्या होगा, ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम होगा, ये आपका प्लाज्मिड कैसा होता है, सर्कुलर होता है, इस तरीके से है, एंड रन किया गया है एगारोज जेल पे। तो आपको करेक्ट आइडेंटिफाई करना है, करेक्ट बैंड पैटर्न को बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या है कि जिस एंजाइम से आपने डाइजेस्ट किया है वो केवल एक साइट को रिकॉग्नाइज कर रहा है, रिकॉग्नाइज कर रहा है केवल ओनली वन साइट को। यहीं पर आपका सारा क्वेश्चन का आंसर छुपा हुआ है। तो मान लीजिए कि आपका प्लाज्मिड जो कि आपका क्या होगा, सर्कुलर होगा, इसमें तो कोई दुविधा नहीं है, ये गोल सा होगा, एक रेस्ट्रिक्शन साइट है, तो यहाँ पे अगर ये कट मारेगा तो ये खुल जाएगा ना। मान लीजिए कि ये यहाँ से कट हो गया तो एक तरीके के लीनियर में आ गया, तो जब ये लीनियर फॉर्म में आ जाएगा तो आपको कितने, जब कटा हुआ रहेगा तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन को ट्रेस करिए, तो यानी कि अगर इसको जेल पे चलाओगे तो एक ही तो बैंड मिलेगा, ज्यादा बैंड तो नहीं मिल जाएगा। तो यानी कि जो आपका यहाँ से ही ट्रेस करना है, बाकी अगर आप अनडाइजेस्टेड में तो हम जानते नहीं कितने बैंड्स मिलेंगे, ठीक है। तो जो आपका डाइजेस्टेड प्लाज्मिड होगा वो केवल एक बैंड शो करेगा, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसके करस्पॉन्डिंग में आप देख सकते हैं कि अनडाइजेस्टेड प्लाज्मिड जो होगा वो आपके मल्टीपल बैंड्स शो करेंगे। बाकी ये क्वेश्चन आप कैसे ट्रेस कर सकते थे उसको मैंने बता दिया है। आशा है कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। इसमें कोई मैं कहूँगा कि अच्छा क्वेश्चन इन्होंने यहाँ पे डराइव किया है, ऐसा क्वेश्चन अभी DBT ने डराइव नहीं किया है, तो ये आपके लिए आगे भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में फ्रेम किया जा सकता है, तो इसको बहुत ही अच्छे से तैयार कर जाइएगा। और बाकी इस क्वेश्चन को मैं स्टार दूंगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने डराइव किया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सोचे होंगे कि जिसको हमने क्लीव कर दिया है उसमें मल्टीपल बैंड्स हमको मिल जाएंगे, बट बच्चा ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो आप क्योंकि आपने एक रेस्ट्रिक्शन एंड से क्लीव मारा है तो वो आपको लीनियर के फॉर्म में आने के बाद आपको केवल एक बैंड वहां पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ तक बातें आपको समझ में आ गई होगी। इसके रिगार्डिंग अब हम कुछ और क्वेश्चंस को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। एडजुवेंट, एडजुवेंट भी जाके देखिएगा, मैंने आपको एक लेक्चर हमारे इम्यूनोलॉजी के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, और अगर आपने उतना पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन आप डेफिनेटली कर सकते थे। यहाँ पे आपसे क्या कह रहा है कि आपको फॉल्स स्टेटमेंट बताना है। अब ये फॉल्स स्टेटमेंट आप कैसे बता पाओगे, तो सबसे पहले एडजुवेंट जो होते हैं, मैंने आपको बताया था कि जो आपके एडजुवेंट होते हैं वो क्या करते हैं, क्योंकि कोई भी मॉलिक्यूल जो कि इम्यूनोजेन होगा उसकी इम्यूनोजेनेसिटी को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। तो ये पॉइंट जो है ये आपका ट्रू है। इसके अलावा enhance the bioavailability of the antigen, ये भी बात सही है कि चूंकि हम इसी वजह से मिलाते हैं कि वो आपकी बॉडी में ज्यादा, तभी तो इम्यूनोजेनेसिटी आएगी, जब वो बहुत देर तक आपकी बॉडी में रहेगा तभी तो वो आपका पर्टिकुलर एंटीजन जो होगा वो इम्यूनोजेन के फॉर्म में आपकी बॉडी जो होगी वो इम्यूनिटी को रिस्पॉन्स कर पाएगी। इसके अलावा यहाँ पे क्या होता है, help in the antigen presentation and chemokine response. तो ऑब्वियस सी बात है जो आपके बहुत सारे केमिकल सिक्रीट होंगे, इंटरल्यूकिन सिक्रीट होंगे, जो इन्फ्लामेटरी साइटोकाइंस को इंक्रीज करेंगे, तो ये सारी स्टोरी जो है वो आपका ट्रू है, मैं कह दूं इस तरीके से। लेकिन जो यहाँ पे आपको इनकरेक्ट देखना था कि create covalent modification in the epitope, तो चूंकि ये एडजुवेंट जो होते हैं अगर वो एंटीजन कुछ भी है उसके एपिटोप वगैरह पे ये कुछ भी मतलब कार्य नहीं करते हैं कि वहां पे कोई बॉन्डिंग में मॉडिफिकेशन कर देंगे या कुछ भी ऐसा कर देंगे, तो ये स्टेटमेंट जो होगा यहाँ पे ये फॉल्स हो जाएगा। तो ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि rancidity in the spoiled food is due to the oxidation of, ये याद रखिएगा। एक्चुअली मैं इस पार्ट को मैंने नहीं पढ़ा है, बट आप जब भी कार्बोहाइड्रेट या फैटी एसिड्स वगैरह पढ़ेंगे तो वहां पे रेंसिडिटी एक वर्ड आता है। इसका मतलब क्या होता है, ये टर्म यूज किया जाता है to represent the deterioration of fat and oils resulting in unpleasant taste जब आने लगता है। Fat containing unsaturated fatty acid, इनकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है, are more susceptible to rancidity. और इसको प्रिवेंट करने के लिए, हालांकि ये क्वेश्चन यहाँ पे नहीं पूछा गया है, बट आगे से आप ध्यान रखिएगा कि इसको जो हम प्रिवेंट करने के लिए हम किसका यूज कर सकते हैं, तो इसको प्रिवेंट करने के लिए हम एंटीऑक्सीडेंट्स का यूज करते हैं। याद रखिएगा इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट है, मैंने यहाँ पे लगा दिया है। बेसिकली आपके विटामिन ई का यूज किया जाता है, इसको याद रखिएगा अगर नेक्स्ट टाइम आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। बाकी और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, इसको आसानी के साथ आप पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। तो rancidity in the spoiled food जो होता है वो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स की वजह से होता है, ठीक है, जिसमें डबल बॉन्ड्स होते हैं।
इसके बाद primary enzyme responsible for the direct reversal of the UV induced TT dimer. तो पहला क्वेश्चन तो आपका इसी में छुपा हुआ है, जो आप बहुत बेसिक पढ़ते आते हैं कि यूवी के प्रेजेंस में थाइमीन का डाइमर बन जाता है। अब थाइमीन का डाइमर बना है तो आगे से ये भी ध्यान रखना कि थाइमीन जो है वो आपका पायरिमिडीन है, ठीक है। तो एग्जाम में कह दिया कि पायरिमिडीन के डाइमर बन गए, तो ऐसा नहीं है कि एग्जाम में क्वेश्चन आप छोड़ देंगे। पायरिमिडीन का डाइमर बनना यानी थाइमीन का डाइमर बनना। तो इसको जो आपके बहुत सारे, चूंकि आपको पता है ना आपके रिपेयर सिस्टम बॉडी में होते हैं, जब आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पढ़ेंगे तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे आपके रिपेयर सिस्टम होते हैं। तो एक तो आपने पढ़ा होगा बेस एक्सीशन रिपेयर सिस्टम होता है, जहाँ पे उस पर्टिकुलर बेस को रिमूव करके हम करते हैं, याद आया, ग्लाइकोसाइलेज वगैरह एंजाइम होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो आप यूवी इंड्यूस्ड वाले केस में जब आप जाते हैं तो चूंकि ये फोटोलाइज एंजाइम होते हैं जो उसको ऑटोमेटिकली ठीक कर देते हैं, तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो आपका फोटोलाइज बनेगा, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जेनेटिक्स का, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है, who introduce chromosomal theory of inheritance, किसने दिया था? तो याद रखिएगा सटन ने दिया था, और एक साइंटिस्ट और थे जिसका नाम था सटन एंड बोवेरी। याद रखिएगा, नेक्स्ट टाइम एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पे उन्होंने ड्राइव किया है। इसके बाद फर्दर क्वेश्चंस की अगर हम चलते हैं, जैसे कोविड से आप अभी अभी मतलब दुनिया उसी से उभर रही है, तो वहां से क्वेश्चंस DBT जेआरएफ और मैं कहूंगा आईसीएमआर जेआरएफ, ये दो एग्जाम में मान के चलिए आपको करंट अफेयर से क्वेश्चंस मिलेंगे। और ऐसा नहीं कोई आपसे ये राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री या कहाँ पे कौन राज्यपाल है, ये चीजें नहीं पूछते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स का मतलब है बेसिक साइंस आपसे पूछते हैं, जो आपके दैनिक जीवन में जो आप देखते हैं या जो भी चीजें आप आसपास महसूस कर रहे हैं। तो जो भी आपकी वैक्सीन आई थी, कोविशील्ड था, कोवैक्सीन था, उसी से रिलेटेड पूछा गया था कि which of the following is a inactivated virus based vaccine against SARS COVID nineteen. तो इनएक्टिवेटेड का मतलब होता है जिसको हम किल्ड टाइप बनाते हैं, तो ये जो आपका किल्ड होता है ये आपका कोवैक्सीन होता है, याद रखिएगा आगे से। कोविशील्ड जो होता है, चूंकि ये जो होता है ये आपका लाइव एटीन्यूटेड टाइप का था। और इसी तरीके से आपका एक क्वेश्चन और पूछा गया है कि which among the following COVID nineteen vaccine is based on the mRNA, यानी कि आपको पता है ना कि आप बहुत तरीके से आप कर सकते हैं, अगर आप पर्टिकुलर उस जो आपका वायरस प्रोटीन है अगर आपने उसके एमआरएनए को ही निकाला, बहुत सारी चीजों को ना निकाल के केवल उसके एमआरएनए बेस्ड वैक्सीन अगर आपने बनाई तो वो कौन सी वैक्सीन थी। तो जैसा कि अब आपने देख लिया कोवैक्सीन जो थी वो किल्ड टाइप थी, तो ऐसा तो था नहीं। कोविशील्ड भी यहाँ पे आपका ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा। लेकिन जो फाइजर ने बनाई थी बायोटेक वैक्सीन जो है मॉडर्ना नाम से शायद है, तो ये जो आपकी वैक्सीन है ये आपकी कौन सी थी, एमआरएनए वैक्सीन थी। तो ये दोनों ही क्वेश्चन मैं कहूंगा कि आसान क्वेश्चन थे, दैनिक जीवन में अगर आप थोड़ी सी भी रुचि रखते हैं न्यूज़ चैनल बाकी चीजों में तो ये क्वेश्चन आप आसानी के साथ कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बैक्टीरिया से रिलेटेड है, which of these cellular structure is not involve in the bacterial adhesion. तो चूंकि बैक्टीरिया के एडहेशन में कौन सा स्ट्रक्चर इन्वॉल्व नहीं होता है, तो अगर आप फ्लैजेला और सीलिया की तरफ जाएंगे तो ये स्ट्रक्चर जो होते हैं वो बैक्टीरिया के मूवमेंट के लिए होते हैं, या कह सकते हैं लोकोमोशन के लिए होते हैं, ठीक है, फ्लैजेला, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपका होगा फ्लैजेला होगा, capsule, specialised surface structure, fimbriae, fimbriae जो होता है वो उसको पकड़ता है, समझ रहे हैं, मतलब किसी सरफेस को पकड़ने के काम करता है, और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है फिम्ब्री, जो बैक्टीरिया में के जब आप स्ट्रक्चर को डिटेल में पढ़ेंगे तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा, फिम्ब्री देखने को मिलेगा, तो आगे से याद रखिएगा फिम्ब्री जो होता है इसको भी वो उनके सरफेस पे एडहेशन प्रॉपर्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बाकी फ्लैजेला जो होता है वो आपका लोकोमोशन में हेल्प करता है, राइट। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया, what is the function of PS second in the photosynthesis. तो पीएस सेकंड जो होता है वो splitting of the water molecule करता है, ये याद रखिएगा। बेसिक फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा। बाकी splitting of the water molecule या splitting of the photosystem second में कौन से दो एलिमेंट इन्वॉल्व होते हैं, तो मैग्नीज एंड क्लोरीन, ये भी याद रखिएगा, आगे टाइम में आपसे पूछा जा सकता है, बहुत ही बेसिक इंफॉर्मेशन है, ठीक है। फोटोलिसिस ऑफ द वाटर में मैग्नीज एंड क्लोरीन हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए रिगार्डिंग हो गई हैं splitting of the water molecule. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सी थ्री सी फोर, जैसा मैंने आपको बताया उसी में ही आपका फोटो रेस्पिरेशन से भी क्वेश्चन पूछा गया है, जिसको हम प्यार से क्या बोलते हैं, सी टू साइकिल बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपका are you B P molecule होता है, ऑक्सीजन से बाइंड करता है, फास्फोग्लाइकोलेट में कन्वर्ट होता है, फिर ये ग्लाइकोलेट में कन्वर्ट होता है। इसमें तीन ऑर्गेनेल इन्वॉल्व होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम, माइटोकॉन्ड्रिया। CO2, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे स्ट्रक्चर को देखेंगे तो CO2 कहाँ से रिलीज होती है, माइटोकॉन्ड्रिया से रिलीज होती है। बाकी ग्लाइकोलेट जो होता है फिर ये ग्लाइकोलेट में आएगा, ग्लाइऑक्सिलेट बनता है, यही जो होता है अल्टीमेटली जाके आपका ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल चलता है, जो कि ग्लाइऑक्सीसोम में चलता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज था, तो आप वहां से ट्रेस कर सकते थे। तो ग्लाइकोलेट जो होता है oxidise to glyoxylate in the peroxisome, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। बाकी photo respiration takes place in C four plant, तो ये तो गलत बात है भाई, सी फोर प्लांट में नहीं होता है, सी जो आपके सी टू कह सकते हैं उनके में होता है, सी फोर में तो ये प्रक्रिया ना हो इसी के लिए वहां पे मॉडिफिकेशन करके सारी चीजें हुई थी। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई है। बाकी बहुत सारे यहाँ पे ऑक्सीडेज एंजाइम होते हैं, ये सारी चीजें मार्कर एंजाइम है पेरोक्सिसोम का, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, याद रखिएगा। इसके बाद which of the following is the most stable, कौन सा बॉन्ड जो होता है वो सबसे स्टेबल होता है, तो आपका डाइसल्फाइड बॉन्ड जो होता है वो आपका स्टेबल होता है, ठीक है। बाकी अगर आप इन तीनों की तरफ जाएंगे तो ये आपके तो नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शन हो गए, नॉन कोवेलेंट आपके कहाँ स्टेबल रहेंगे, ठीक है। तो ये भी कोई कठिन क्वेश्चन नहीं था। इसके अलावा ये क्वेश्चन जो है मैंने आपको बता रखा है ना कि आप प्रीवियस पेपर्स को भी सॉल्व करके जाइए। देखिए वही क्वेश्चन उठाया है, ये क्वेश्चन जो है ये आपका आईसीएमआर 2019 में पूछा गया है, ठीक है। और वही क्वेश्चन जो है वो Bitp ने रिपीट किया है कि gel electrophoresis which of the following molecule will move faster if the amount of DNA present in the same. अगर सब में सेम है तो कौन सा फास्ट मूव करेगा, तो जो आपका सुपर कॉइल्ड होता है वो सबसे फास्ट मूव करता है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ना कि डीएनए के जब आप एगारोज पे चलाते हो तो क्या होता है, मूवमेंट जो होती है वो कैसे मूवमेंट होती है, उस पे आप ध्यान देंगे, जब आप उसको पढ़ेंगे तो जितना कंडेंस रहता है, जितना वो चीजें सुपर कॉइल्ड होके जाती हैं, ठीक है, तो वो जो होती हैं वो सबसे फास्ट मूव करती हैं। वही क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया है, in the agarose gel electrophoresis which of the following move fastest. तो जो आपका सुपर कॉइल्ड होता है, जो कि आपका बहुत ज्यादा कंडेंस फॉर्म में रहेगा, वो सबसे फास्ट मूवमेंट करता है, ठीक है।
बहुत ही मतलब सुपर कॉइल्ड हो जाएगा, तो बहुत ही नन्हा सा कह सकते हैं जो उसके छलनी में से सेपरेट होते हुए जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये भी आपका DBT JRF 2020 का क्वेश्चन है, उसको यहाँ पे फ्रेम सीधा किया है। अभी इसके पिछले पार्ट में मैंने इसको ऑलरेडी आपको कवर कर दिया हूँ, ठीक है। तो अगर आप इसका एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो आप DBT JRF के प्लेलिस्ट में जाइएगा और इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिएगा। वही क्वेश्चन पूछा है कि सैम ने इन्वेस्टिगेट किया है, लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज को नॉकआउट किया है, सेम क्वेश्चन डराइव किया है। तो बस बेवकूफ बनाया है, ग्लूकोज से पायरुवेट बनाने में आपको कितने एनएडीएच लगते हैं, बस वही यहाँ पे आंसर होगा, दो एनएडीएच आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये भी आपके लिए एक आई ओपनर था। बाकी ये क्वेश्चन जो है ये भी आपका DBT 2020 का क्वेश्चन है, the method utilise to determine the three dimensional structure of the protein. तो ये तीन चीजें हैं जो हम बार-बार डिस्कस कर रहे हैं, गेट में भी अभी क्वेश्चन ये आपका आया है ताजा-ताजा, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा एक्सपेरिमेंटल मेथड नहीं यूज किया जाता है for three dimensional structure of the protein. तो क्रायो करते हैं, एक्सरे करते हैं, एनएमआर करते हैं, सर्कुलर डाइक्रोइज्म नहीं करते हैं। आगे से आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है कि which one of the following DNA duplex will have the highest melting temperature. तो मेल्टिंग टेम्परेचर जो होता है वो जीसी कंटेंट और एटी कंटेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो जीसी में क्या होता है, जीसी में आपके तीन डब, तीन बॉन्ड होते हैं, एटी में आपका दो बॉन्ड होता है। तो जिसमें जीसी कंटेंट ज्यादा होगा उसका मेल्टिंग टेम्परेचर ज्यादा होगा, यही तो बात है। अगर हम इसको उल्टे भाषा में समझना चाहें तो जिसमें एटी कंटेंट कम होगा उसका मेल्टिंग टेम्परेचर जो होगा वो कम होगा। तो अगर आप इसमें परसेंटेज के फॉर्म में देखेंगे तो हालांकि अगर आप यहाँ पे देखें ना कि DNA duplex with 48% GC content, तो यहाँ पे एक नजर में आपको सबसे ज्यादा जीसी कंटेंट लगेगा कि 48% जो है वो आपका जीसी कंटेंट यहाँ पर है। लेकिन अगर आप इस पहलू पर जाएंगे, अगर आप 16% एटी कंटेंट है तो यानी कि कितना बचा, अगर 16% उसमें 80 है तो जो बचेगा वो आपका जीसी कंटेंट है, यानी कि 84% जीसी कंटेंट है। तो इस वाले का मेल्टिंग टेम्परेचर ज्यादा होगा। तो आगे से ध्यान रखिएगा, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने उलझाया हुआ है, जो कि बच्चे मोस्टली बच्चे जीसी कंटेंट को देखेंगे, इन सारे ऑप्शंस को कंपेरिजन करेंगे, लगेगा कि 48 वाला सबसे ज्यादा है तो इसको टिक कर देंगे, बट ये जो होगा ये आपका करेक्ट ऑप्शन नहीं बनेगा, आगे से याद रखिएगा। तो डीएनए डुप्लेक्स विथ 48% वाला नहीं होगा, 16% होगा, क्योंकि उसमें जब आप देखने जाएंगे तो वहां पे 84% आपका जीसी कंटेंट है, राइट। फिर आपका question number 77, which one of the following enzyme is a primary responsible for movement of mobile genetic element. तो ये आपका ट्रांसपोसन्स होता है, जिनको हम क्या बोलते हैं, जंपिंग जीन कहते हैं, ठीक है। बहुत ही बेसिक इंफॉर्मेशन था। फिर अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आते हैं, recombinant following which of the following is the recombinant DNA based product developed by treating haemophilia. तो हीमोफीलिया कैसे होता है, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स की कमी से होता है, उसी को ही ट्रेस कर लो, तो कोगुलेशन फैक्टर 9 इसका आंसर बनेगा।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which of the following cell type of myeloid origin, तो कौन सी आपकी माइलॉइड ओरिजिन की होती है, तो ये आपकी मास्ट सेल्स होती है। लिम्फोसाइट जो होगी ऑब्वियस सी बात है नाम में ही स्पष्ट है, तो वो आपकी कैसी होती है, लिम्फॉइड ओरिजिन होती है। तो चाहे बी लिम्फोसाइट हो चाहे वो टी लिम्फोसाइट हो, नेचुरल किलर जो होती है ये भी आपकी टी लिम्फॉइड ओरिजिन होती है। बाकी ये मैंने फिगर लगा दिया है, लिम्फॉइड ओरिजिन में अगर आप देखेंगे तो आपको टी सेल्स मिल जाएगी, बी सेल्स मिल जाएगी, नेचुरल किलर सेल्स मिल जाता है, और डेंड्राइटिक सेल्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। हालांकि ये एक्सेप्शन होती है, डेंड्राइटिक सेल्स आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा और माइलाइड प्रोजेनेटर में भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीजें याद रखना आगे से, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, बाकी ये फिगर को याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे उन्होंने ड्राइव किया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है कि which of the following is the false statement about the S phase of the cell cycle. तो जैसा कि आपको पता है कि एस फेज में क्या होता है, डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, डीएनए का भी होता है, हिस्टोन का भी होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पे लगा दिया है कि जो आपकी सेल्स का सिंथेसिस फेज इसको हम बोलते हैं, DNA molecule of each chromosome replicate by the synthesis of a new DNA molecule होती है, the cells retain the original diploid chromosome, ठीक है, but now has duplicate set of the gene, the cells has double the amount of DNA. यहाँ पे जो अगर पहले उसका जो अमाउंट डीएनए का था उससे डबल हो जाता है, लेकिन जो डिप्लॉइडी रहेगी या प्लॉइडी रहेगी वो सेम रहेगी। और synthesis of the histone protein भी यहाँ पर होता है और डुप्लीकेशन ऑफ द सेंट्रियोल का भी यहीं पर होता है। तो ये तीन चीजें याद रखिएगा। वही चीज यहाँ पे पूछा गया था कि डीएनए का डुप्लीकेशन एस फेज में होगा, हिस्टोन का डुप्लीकेशन होगा, सेंट्रियोल का होगा, लेकिन न्यूक्लियोलस का डुप्लीकेशन एस फेज में नहीं होता है। तो ये जो होगा इसका क्रॉस स्टेटमेंट होगा, गलत स्टेटमेंट होगा। इसके बाद जब आप माइक्रो आरएनए पढ़ते हैं तो वहां पे आप डाइकर पढ़ेंगे। ये क्या होता है, बेसिकली एक एंजाइम होता है, और ये कैसा एंजाइम है आपका, ये आपका एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम है, ठीक है। बाकी आप M I R N A biosynthesis पढ़ते हैं तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा, बहुत बढ़िया स्टोरी चलती है, ड्रोसा पासा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ अगर नहीं समझ में आ रहा था तो ऐसे क्वेश्चंस पे ही छोड़ देना चाहिए था, बट स्टिल ठीक है, अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे डिराइव किया है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है the crossing of the F one to any of the parent gene. तो अगर आप किसी भी एनी पेरेंट जीन से कराते हैं तो इसको हम बैक क्रॉस बोलते हैं। बाकी टेस्ट क्रॉस याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। जब आप रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, टेस्ट क्रॉस बोलते हैं, जो आने वाले एग्जाम में संभावना है कि आपका ये क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ तक हमने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, बाकी रिमेनिंग पार्ट को हम और डिस्कस करेंगे। बाकी आशा है कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ रही होगी। कहीं पर अगर आपको कोई डाउट होगा, यहाँ पर अगर आपको नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी आप पर्टिकुलर चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, और ये सारी एफर्ट्स अगर अच्छी लग रही हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.